जम्बूद्वीपे भरतखंडे आर्यावर्ते भारतवर्षे। जम्बू टॉक्स देखने वाले हमारे सभी दर्शकों का बहुत स्वागत, अभिनंदन। मैं हूं आपके साथ निधीश गोयल, करता हूं आप सभी का यथोचित अभिवादन। प्रत्यंचा ये हमारी श्रृंखला है जिसमें मैं 8-10 मिनट की कुछ विश्लेषण आपके सामने प्रस्तुत किया करता हूं और इस श्रृंखला में 100 एपिसोड पूरे हो चुके हैं। इसके लिए ये दर्शकों को बहुत बधाई कि आपके कारण से ये एपिसोड पूरे हुए। इसकी एक पूरी प्लेलिस्ट जो है हमारे चैनल पर मौजूद है, आप वहां जाकर के इसे देख सकते हैं। खैर, बात को आगे बढ़ाता हूं। आज का जो हमारा विषय है कि पूरी दुनिया में जिसके लिए आंदोलन चल रहे हैं, भारत में उसके लिए अदालती फरमान कैसे सुनाए जा रहे हैं। ये हिजाब से संबंधित मुद्दा है जो बेसिकली कोई मुद्दा ही नहीं था। ये जिसने उठाया था वो क्यों उठाया था उसके बारे में भी हम लोग चर्चा करेंगे। लेकिन उस चर्चा से पहले आपको बता दूं कि जल्द ही मुझे ऐसा लगता है कि एक फिल्म जो है हमारे बॉलीवुड वाले, कराचीवुड वाले, उर्दूवुड वाले वो बनाने वाले हैं। अब फिल्म में क्या होगा, एक लड़की होगी जो एक गांव में है और वहां पर उसके जो माँ बाप हैं वो बहुत कट्टर इस्लामिक हैं और वो लोग अपनी बच्ची को शिक्षा के लिए नहीं भेजना चाहते हैं। जैसे तैसे करके किसी ने उन्हें समझाया तो उन्होंने एक शर्त रखी कि शर्त यह है कि हमारी बच्ची देगा जब स्कूल में पढ़ने जाएगी या कॉलेज में पढ़ने जाएगी तो वह हिजाब पहन करके जाएगी, उसके बिना वो नहीं जाएगी। अब बात होता यह है कि वो हिजाब पहन के जाती है तो कॉलेज वाले जो है वो उसे परमिशन नहीं देते हैं कि तुम हिजाब में हिजाब में नहीं आ सकती हो। तो वो एक बार फिर से अपने माँ बाप को समझाती है, माँ बाप नहीं समझते हैं कि भाई हमने तुम्हें परमिशन दे दी है कॉलेज में जाने की और केवल इतना कह रहे हैं कि हमारे धार्मिक मूल्यों का आप पालन करिए और आप पालन नहीं करना चाहती हैं, आपका कॉलेज पालन नहीं करना चाहता, ये तो बड़ी गलत बात है। तो अब वो कॉलेज प्रशासन को समझाएगी कि क्या एक लड़की की शिक्षा आपके लिए महत्वपूर्ण है या फिर मेरा ये जो ढका हुआ चेहरा है हिजाब से, ये आपके लिए महत्वपूर्ण है। अब कॉलेज प्रबंधन के पास में परेशानी आ गई है कि वो क्या करे, उसके पास मानवाधिकार कार्यकर्ता के जाएंगे कि भाई आपके लिए बच्चियों की शिक्षा ये महत्वपूर्ण होनी चाहिए, ये नहीं होना चाहिए कि आपकी यूनिफॉर्म क्या है। आप कुछ लोगों को दे देंगे शिक्षा तो कहा गलत हो जाएगा। ऐसे में कॉलेज प्रबंधक जो है वो मानवाधिकार आयोगों की बात, कार्यकर्ताओं की बात सुन करके उसे कहेगा कि भाई ठीक है, आप जो है वो शिक्षा लीजिए। वो लड़की बहुत अच्छे नंबरों से पास होगी, धीरे धीरे करके वो आगे बढ़ेगी, एक आईएएस अफसर बनेगी और आईएएस अफसर बन करके हिजाब पहन करके वो उसी कार्यालय में जाएगी और उसके बाद में रिपोर्ट लेने के लिए एक बार फिर से वो उसी कॉलेज में भी आएगी और बताएगी एक भाषण देते हुए कि किस तरीके से मैंने इस्लाम की मर्यादाओं का भी ध्यान रखा, मैंने अपने परिवार की मर्यादाओं का भी ध्यान रखा, मैंने डट करके कॉलेज में पढ़ाई भी की, कॉलेज में मुझे हिजाब पहन करके आने में कोई समस्या भी नहीं हुई और मैं आपके सामने एक आईएएस ऑफिसर बन करके हिजाब पहन करके ही खड़ी हुई हूं। कैसा लगा आपको? कितना बढ़िया लगेगा ना। आप भी सोचेंगे फिल्म देखने के बाद में कि कितनी अच्छी फिल्म है, पारिवारिक मूल्यों का भी ध्यान रखा गया, मर्यादाओं का भी ध्यान रखा गया, कॉलेज प्रशासन ने भी ध्यान रखा और अल्टीमेटली हमने एक उद्देश्य को पूरा किया कि एक लड़की की शिक्षा जो है वो पूरी हुई। हिजाब तो सेकेंडरी मसला है, लेकिन यहां पर एक स्थापित कर दिया गया कि इस्लाम का एसेंशियल पार्ट हिजाब है और दूसरी लड़कियां जो इस फिल्म को देख रही हैं, आप भी पहन के जाइए, माँ बाप भी कहेंगे देखो हमने भी तुमको कहा था लेकिन तुम नहीं मानती, कल से तुम भी पहन करके जाओगी। जब तुम बागबान हमें दिखाती हो दिखाते हो बच्चों तो फिर तुम्हें दिक्कत नहीं आती है, हम तुम्हें दिखाते हैं और तुम हमें थ्री इडियट्स दिखाते हो। तो आज से अब ये फिल्म भी आप देखिए। ये फिल्म का कथानक मैंने इसलिए बुना है क्योंकि इसमें ये चीज शामिल है जो जजमेंट में आई है। दो लोग हैं सुप्रीम कोर्ट के जजेस, एक का नाम है हेमंत गुप्ता जी और दूसरे का नाम है सुधांशु धूलिया जी। हेमंत गुप्ता जी ने यह कहा है कि कर्नाटक हाईकोर्ट ने जो एक फैसला सुनाया था वो फैसला ये था कि जो यूनिफॉर्म का मसला है, हिजाब का मसला नहीं है, यूनिफॉर्म का मसला है और यूनिफॉर्म शिक्षण संस्थानों में है, वहां पर आप हिजाब नहीं पहन सकते हैं। आपको पहनना है आप मार्केट में पहन के जाइए, शादी विवाह में, समारोह में पहन के जाइए, आप जहां बाहर कहीं पहनना चाहें अपना पहनिए, आपकी मर्जी है, लेकिन शिक्षण संस्थानों में जहां पर यूनिफॉर्म है वहां पर आप इसे नहीं पहनेंगे। सुधांशु धुलिया जी का कहना है कि ये बेसिकली आ, उसका पार्ट ही नहीं है, इसमें कोई मसला ही नहीं है, ये बच्चियों की शिक्षा की बात है और वो महत्वपूर्ण है, हिजाब महत्वपूर्ण नहीं है, it's a matter of choice, इसलिए आपको इसे पहन देना चाहिए। दूसरी बात उन्होंने एक बात कही है कि कर्नाटक हाईकोर्ट में को इस मसले में पढ़ना ही नहीं चाहिए था और मैं कुरान में जाना ही नहीं चाहूंगा कि भाई ये कुरान हिजाब जो है वो कुरान का पार्ट है या नहीं है, इस्लाम का पार्ट है या नहीं है। लेकिन एक बात वहां पर उन्होंने जो मिस करी है वो ये है कि कर्नाटक हाई कोर्ट इस मुद्दे पर नहीं गया कि हिजाब इस्लाम का एसेंशियल पार्ट है या नहीं है। ये याचिकाकर्ताओं ने कहा था, उन्होंने ये मुद्दा रखा था कि हिजाब इस्लाम का एसेंशियल पार्ट है और इसे जो है वो बरकरार रखना चाहिए और ये आपकी जिम्मेदारी है क्योंकि ये देश संविधान से चलता है। तो अगर कर्नाटक हाई कोर्ट इस मुद्दे को, इस पॉइंट को नहीं रखता तो ये याचिकाकर्ताओं का अपमान होता और एक सेकुलर देश में ऐसा तो हो नहीं सकता। इसलिए कर्नाटक हाई कोर्ट ने ये इस्लाम का एसेंशियल पार्ट हिजाब हो ऐसा किया, ये नहीं है। याचिकाकर्ताओं ने ऐसा दलील रखा, उन्होंने इस पॉइंट को रखा, उनका ये बिंदु था, उसके बाद में कर्नाटक हाईकोर्ट ने इसको लिया और उसके बाद में दलीलें प्रस्तुत की गई। खैर आगे होने वाला ये है कि ये मुद्दा जो है वो अब आगे जाएगा। चूंकि हेमंत गुप्ता जी जो रिटायर होने वाले हैं और इस समय देश के जो सुप्रीम कोर्ट में मुख्य न्यायाधीश हैं यू यू ललित, वो भी रिटायर होने वाले हैं। तो ऐसे में जो नए जस्टिस बनने वाले हैं, चीफ जस्टिस बनने वाले हैं डीवाई चंद्रचूड़ जी, उनके पास में जाएगा और या तो ये तीन जजेस की बेंच में जाएगा या तो पांच जजेस की कॉन्स्टिट्यूशन बेंच में जाएगा और उसके बाद में किस तरीके से चीजें आती हैं वो देखेंगे। लेकिन मूल बात ये है कि अगर ये मैटर ऑफ चॉइस है तो क्या, अगर जो पहले भी बात हुई उसको मैं एक बार दोहराता हूं कि अगर ये मैटर ऑफ चॉइस है तो आगे जाकर के जितने भी जगहों पर शिक्षण संस्थान हो या फिर आर्मी हो या फिर आपका ही कोर्ट हो, वहां पर आप हिजाब पहन करके किसी को भी आने की अनुमति देंगे, यूनिफॉर्म हटा करके, अगर ये मैटर ऑफ चॉइस है तो। दूसरी बड़ी बात ये भी है कि क्या ये जो आंदोलन हुआ था 27 दिसंबर 2021 को, ये स्वतः स्फूर्त आंदोलन था? नहीं था। जिन छह लड़कियों ने उस कॉलेज में इस चीज को आगे बढ़ाया कि हम हिजाब पहन करके आएंगी, उससे पहले वो हिजाब पहन नहीं पहन करके लगातार आ रही थी और उन्हें कोई समस्या नहीं थी। ये संज्ञान में लिया गया था कि ये पीएफआई यानी कि popular front of india के द्वारा एक अट्रैक्ट किया गया आंदोलन था, जिस संगठन को पांच वर्ष के लिए भारत में बैन कर दिया गया है। तो यह स्वतः स्फूर्त आंदोलन बिल्कुल भी नहीं था। दूसरी बात यह भी है जो हमें समझ लेनी चाहिए कि जिस चीज के लिए दुनिया भर में आंदोलन हो रहे हैं, कट्टर इस्लामिक देश ईरान जैसे, ईरान में जहां इसके लिए आंदोलन किए जा रहे हैं, लड़कियों को मारा जा रहा है वहां पर, लेकिन फिर भी वो आंदोलन खत्म नहीं हो पा रहा है। ऐसे में अगर आप अदालती फरमान के माध्यम से उसे भारत देश में लागू करना चाहते हैं तो बेसिकली आप संदेश क्या दे रहे हैं? अगर कोई धर्मगुरु <clears throat> इसके बारे में कुछ बोलता, कोई संगठन इसके बारे में कुछ बोलता तो बात अलग होगी, लेकिन अगर सुप्रीम कोर्ट इसके बारे में कुछ बोलता है तो उसका संदेश बहुत अलग जाता है। इसलिए चिंता की बात यह है, आप धर्मनिरपेक्ष इस शब्द को नहीं हटा पाते हैं, आप सेकुलर इस शब्द को नहीं हटा पाते हैं, लेकिन आप अपनी सुविधा के अनुसार में उन चीजों को मोल्ड करना चाहते हैं। साहब ये कैसी बात है? हम सुप्रीम कोर्ट का अपमान नहीं करना चाहते, हम जजेस का अपमान नहीं करना चाहते, लेकिन अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता तो हर किसी को है और वो अपना भाव जो है वो स्पष्ट कर भी सकता है, और यही काम हम भी कर रहे हैं। देखना ये पड़ेगा कि अगर धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार है तो जिस तरीके से वहां पर घटनाएं हुई कि केसरिया पहन करके, साफा पहन करके लोग वहां पर आने लगे, बच्चे वहां पर आने लगे, तो क्या शिक्षण संस्थानों में इस तरीके का व्यवहार आगे जब देखने को मिलेगा तो वो आपको अच्छा लगेगा? और दूसरी बात, कर्नाटक में पचहत्तर हजार इंस्टीट्यूशंस हैं, उनमें किसी में समस्या नहीं हुई है, केवल आठ इंस्टीट्यूशंस में समस्या हुई है, और उन आठ इंस्टीट्यूशंस की समस्या को जो भी खड़ी कही गई थी पीएफआई के द्वारा, उसे आप देश की समस्या कैसे बना सकते हैं? इसका <clears throat> मतलब यह है कि आप भी किसी एजेंडे में फंसे हुए हैं, और अगर आप एजेंडे में फंसे हुए हैं तो जल्दी ही देश की जनता इस एजेंडे से आपको बाहर निकाल करके दम लेगी। आज के कार्यक्रम में इतना ही। आपको ये कार्यक्रम कैसा लगा अपनी टिप्पणियों के माध्यम से हमें जरूर बताइएगा। चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें, और आपको लगता है कि देश और धर्म के लिए हम कोई अच्छा काम कर रहे हैं तो हमें सहयोग अवश्य कीजिएगा। नमस्ते, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।